हेलो फ्रेंड्स तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ कुछ खास, जैसे कि कुछ Cooking Tips हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हम लॉकडाउन के दौरान घर पर हैं और बाई चांस हमारे प्याज या टमाटर ख़त्म हो गए हैं और हमें बाहर नहीं निकलना चाहते या कुछ भी ऐसी कोई भी दिक्कत हो तो आप कैसे शाही ग्रेवी तैयार करेंगे उसके लिए आप बहुत सोच रहे होंगे। तो जैसे कि हम देखते हैं कि हम इंडियंस के जो फ़ूड है वो एक्चुअली में जो असली जो स्वाद है वो तड़के के कारण ही आता है। तो इसके लिए हमको प्याज और टमाटर का मेनली हम इस्तेमाल करते ही हैं। तो अगर आपके इलाके में ताज़ी सब्जियों की सप्लाई भी कम है और फिर भी कुछ ग्रेवी चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हो? तो उसके लिए सबसे पहला तरीका है तो अगर घर में प्याज और टमाटर नहीं है जैसे कि मैंने बताया, लेकिन अगर आपके घर में पिज़्ज़ा या पास्ता सॉस है तो आप सोच सकते हैं कि आपकी परेशानी ख़त्म हो गई है। तो ग्रेवी बनाने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और देखते हैं हम ये कई फ्लेवर में होता है। और अगर वो तीखा है आपका जो कि सॉस है, पिज़्ज़ा सॉस या पास्ता सॉस, तो आप उसको पानी मिलाकर उस ग्रेवी को पतला करके उसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये पहला टिप्स था। दूसरा टिप्स है कि प्याज या टमाटर की कमी को दूर करने के लिए आप शाही ग्रेवी तैयार कर सकती हैं, जैसे कि काजू को पीस कर उसे ग्रेवी में इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर घर में काजू भी ख़त्म हो गए तो मूंगफली हो या सफ़ेद तिल को भून कर पीस कर आप इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। तो ये दूसरा था, ये भी बहुत अच्छा तरीका है। तीसरा है कि अगर आपके पास खसखस है तो खसखस का इस्तेमाल भी आप ग्रेवी में करके आप अपने डिश में एक अलग स्वाद ला सकती हैं। चौथा है जो नारियल का बूरा होता है उसे भी आप ग्रेवी के तौर पर यूज़ कर सकते हैं और उससे आप देखेंगे कि आपकी सब्जी उससे भी एक अलग फ्लेवर, अलग टेक्सचर आएगा। पांचवा है कि दूध की तुलना में आप दही ज़्यादा दिनों तक टिका सकते हैं, तो दही का इस्तेमाल करके भी आप अपने ग्रेवी का इस्तेमाल ग्रेवी बना सकते हैं और इससे ग्रेवी को क्रीमी टेक्सचर मिलेगा। तो दोस्तों ये पांच टिप्स थी जिसके थ्रू आप अगर प्याज टमाटर नहीं है तो इन चीज़ों का आप इस्तेमाल करके आराम से अपनी सब्जी जो है स्वादिष्ट बना सकते हैं। तो I hope कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट कीजिए। Thank you for watching दोस्तों। बाय, मिलते हैं हम अगले नेक्स्ट Cooking Tips पे। बाय।